हमारे सब प्रदीप है यूपी से स्वागत है प्रदीप आपका नमस्कार नमस्कार मेरा सवाल अगिन जी जी बताइए नमस्कार सर जी आदाब सर मैं उमारे पिता जी है करीम उमर है उनकी 15 साल तो उनके घुटनों में डर्ध रहताव सुजन भी रहती है ठीक है और उनको तरदी हो या गर्मी हो मतलब हर्द जुपान सा बना रहता है ठीक है ठीक है अच्छा देखिए घुटनों के तकलीफ के लिए हर घर में एक बुज़र्ग है और हर बुज़र्ग को एक तकलीफ है चोडों की तकलीफ, घुटनों की तकलीफ, कमर की तकलीफ, अगर वो ये चाहते हैं कि उनकी सुरक्षा के साथ वो ठीक हो जाएं, तो एक रौ मैटेरियल आता है, उसको कहते हैं, गौन सिया, गम, गौन मतलब गम, गौन सिया देखने में ब्राउन और जायके में कड़वा हो होता है, असली वाला लीजे और 100-200 ग्राम खरीद लीजे, इसका पाउडर बना के दो चुटकी सुबा, ये चुटकी है न, दो चुटकी ऐसी भर-भर के सुबा और दो चुटकी शाम, पानी से या बगर चर्बी के दूस से या जूस से खिलाएं, दो बार, तो उनका कैसा भी दर्ध है, ठीक होना मुम्किन है। जुकाम जो बना रहता है, उसके लिए लिषुडा आता है, लिषुडा गाउंवाले सब जानते हैं, लिषुडा आप सर्च भी कर सकते हैं, लिषुडा लीजे और उसको एक चमच में जितने आएं, सुकावा मिलता है। इसे पानी पा कई आसका । जी आधा। जी बोलिये professors सुगर के पेसिंट है हमारा सुगर है अधी 24 24, दवा खाने के बाद दवा खाने के बाद 24 ऐचा ये खाली पेट की है या भाला, खाना खाने के बाद अच्छा खाली पेट की कितने होती है 180 180 तो याज़ीग, दस, 110, अच्छा, आधिए जिन लोग को शुगर होती है, उनकी खाना खाने की बाद की शुगर, जितनी होती है, खाली पेट की उससे दोग नहीं हो जाती है, ये उनका रोग है, और इसके लिए आप दवा, सही दवा ले रहें, और जो खाली पेट की है, 110 है ये अगर सौकर अंदर आ जाये तो बहुत अच्छा है एक दवा है एक सिर्का है वो बहुत इसमें मशूर है और बहुत कामःाबी है आप उसे ले ले जैतुन का सिर्का आप दो-तीन चम्मस सुबा दो-तीन चम्मस शाम अपनी सबजी अबजी में मिला कर भी ले सकते हैं, पानी में मिला कर भी ले सकते हैं तो इससे शुगर कंट्रोल रहने के साथ आपके जो पार्ट्स ऑब बाडी जिनको डाइबटी नुकसान देती हैं किड्नी, आखें, लीवर, दिल, तो इनको नुकसान नहीं पहुचने देती हैं और आप एक सेहत मन जिन्दगी गुजार सकते हैं अगले कॉलर हैं, मोहिनी कोटा से हमारे साथ, स्वागत है मोहिनी आपका? जी साथ, वो साथ से बात करना है, अटिन साथ से जी मोहिनी जी आदा, बताई कैसे हुआ? जब मैरे इक तो पहले मेरे पित में पत्री है पित के थेरी में पत्री है, जो मतलब पुरानी है कितनी बड़ी है? मतलब अचारा गीस तक है ठीक है अचा एमेल ठीक है और मतलब पित कफ वायू यह भी ज़्यादा और पुचल चलती है जो मतलब भोड़े निकल आते हैं और उमर है मेरी पिचर तर अरे बाप, तो बहुत ही नियरे मैं आपका बड़ा इतराम करता हूँ अचा देखिए, पित की पत्री ज़्यादा तर जब बड़ी होती है तो उसे आपरेट ही करना पड़ता है और जिसके भी पित्ते पत्री होती है जब भी वो कुछ खाता है तो वात, पित और यह सब बड़ी जाता है बहुत परिशानी होती है बहुत बेचेनी, बड़ी तकलीफ होती है जब ये मुमेंट में होती है तो बहुत तकलीफ देती है अच्छा तरीका ये है कि इसको आप रिमूव करा दें आजकल बहुत अच्छे आपरेशन हैं जो पता भी नहीं चलता और कैमरा डालके आपरेशन कर देते हैं पेड़ में तो आप उसके लिए दवा ना लें तो बहतर है और बाकी जितनी आपकी परिशानी है उसका मैं अगर ये किड्नी में होती तो कितनी बड़ी होती मैं आपको नस्खा बतायता निकल सकती थी तो इसके लिए आप जरूर ऑपरेशन की तैयारी रखें और कभी ये क्योंकि इतनी परिशानी कर देती है कभी कभी क्योंकि वो पित्ता जो है बहुत बारीक होता है एक इसकिन की तरह एक धिल्ली की तरह होता वो कभी कभी उसमें ये इन्फेक्शन ऐसा कर देती है कि जान बचानी मुश्किल होती तो मेरी बात पर गोर करना और कभी भी से निकलवा दीजे आप सहत मन लग रहे हैं 75 साल की भी और राजिस्तान की बहुत मजबूत औरत लगती हैं आप मुझे और बाकी आपकी तमाम चीजों का इलाज होना मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर हैं प्रोफेसर उदारी पंजाब से हमारे साथ स्वाबत है आपका अदाब अदाबर जादाबर कहते हैं जनाब बहुत किर्पा आपकी मैं बहुत देर से स्फिरना और सौफ की मेरा आथा कबद के लिए अब भी ये कुछ काम नहीं करती काफी देर इसने बहुत अच्छा काम किया है अच्छा आप ये बताइए और स्वाब की बात्रा में लेका ठीके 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 राद को लेते थे अच्छा देखिए आपको ये किसी वैद ने ये हकीम ने बताया था कि ये लेना है हलो एक जजज साब थे मुझे ने बहुत अच्छा चला है ये ठीके मैं ये बताना चाहरा था आपको देखो जजज साब का काम है कानून के फैसले देना हम किसी भी के भी कहने से कोई भी चीज शिरू ने कर सकते जो मकी सना मकी है है कि यह पेट को उधेर देती है इस से घूश्यार रहें लोग खाते हैं लेकिन यह आतों को यह हो पकुग कुछ भी बतायता है को आकर पेट साफ कर दिया, तो गोर से सुनिये ये बात मेरी, ये सब नुकसान देते हैं, जब तक इनको मैलूल नहीं किया जाता है, ये शुद नहीं किया जाता है, इनको शुद किया जाता है, सनामकी हो या तिरिपला हो, इसको बदाम के तेल में भूना जाता है, और या कोई गरी आने वाली चीज है वो खतम हो जाते पिर इसे यूज करते हैं आप ऐसी कोई चीज इस्तमाल ना करें कोई भी जो करो लोग मेरी बाश सुन रहे हैं तो ये सब जो लोग आके बताते हैं बाबा लोग और यह वो तो इनकी बात में आपको फाइदा तो लगता है कुछ दिन के लिए लेकिन हमेशे के रोगी हो जाते है देखिए मैं आपको एक नुस्का बता रहा हूँ सौफ सौट अजवाइन धनिया सौफ सौट अजवाइन धनिया जीरा और एक नमक आता है कलोंजी का नमक उसे आसान जबान में कहते हैं या एस्टेक कलोंजी कहते हैं एस्टेक कलोंजी या नमक कलोंजी भी कह सकते हैं वो इसमें 100 ग्राम मिला लिजे और इन सब को पौडर बनाएए घर पर बाहर से पिशावा बिलकुल नहीं लाना और ये आप एक चमस सुबा एक चमस खाएंगे तो आपको पीट में रहात होगी और आप से हत्माजिन जिन्दी गुजार सकते हैं चलिए अगले कॉलर हैं राज कुमार अंबाला से हमारे साथ स्वागत है आपका अब जी मैटम जी नमस्कार रूब जी नमस्कार बाड़ी पर लाल लाल चकते हो जाते हैं कुछ भी खाते हैं तो ये अलर्जी है एक तरह की बहुत आसान इलाज है देखिए आसान इसलिए है कि दोनों चीज़ें आप एक किचेन में हो सकती है अलसी को लीजे आपकी मम्मी हो या पत्नी हो उनसे कहिए अलसी देदें हलका सा भून के बहुत हलका सा भून लीजे अलसी को और पौडर बना लीजे और एक चमच अलसी और एक चुटकी या आदा चुटकी सोड़ा खाने वाला इसमें मिला कर आप रोज खाईए आदा चुटकी सोडा, एक चम्मच अलसी का पॉडर, भुनावा, हलका भुनावा, आप खाएंगे अगर कुछ दिन या कुछ हफते, तो आपकी परिशानी ठीक होना मुम्किन है तो चलिए आपकी परिशानी एकदम ठीक हो जाएगी, क्योंकि अब आपने देसी नुसके यहाँ पर जान लिये हैं, दर्श को आप लोग कॉपी और पैनले के जरूर बैठिये, क्योंकि एक एक नुसका तभी आप लोग समझ पाएंगे, अगर आप लोग कॉपी पैनले के न हपस के प्रमोटर हैं और रिसर्चर फाउंडर हैं हकीम सुलिमान खान सहब जी, जिसकी 500 से भी जादा फ्रेंचाइजी देश भर में हैं और ये एक ब्रैंडिट कमपनी है, इसी के साथ कुछ और कॉलर जुड़ गए हैं, उनसे बात कर लेते हैं, जी नमस्कार, स्वागत ह है आपका, रावजी स्वागत है आपका, तेज अवाज में बात कीजिए, आपके अवाज बहुत कमारी है, क्या तकलीफ है, उनको पेराद कुछ दर्द है, कमर दर्द है, और, मैं समझ गया, ठीक है, एज बता दीजिए, अगर आप मौजूद हैं, वैसे आपकी मम्मी हैं, तो 45 प्लस होंगी, आप हैं तो उमर बता दीए, वरना अनस्खा एक ही है, और वो है, देखिए, एक गौन आता है, जिसे गौन सिया कहते हैं, काला गौन भी कहा जाता है, यह हैं बहुत कड़वा, और साइज में थोड़ा बड़ा बड़ा स सा होता है, ब्राउन कोलर का होता है, लेकिन गौन सिया कहते हैं, यह काला गौन कहते यह लेलीजे, 100-200 ग्राम और यह अच्छा काम करता है, एक रआ मैटेरियल है, रो मैटेरियल लेना पिसावा बिलकुल मत लेना कोई भी दे और असली लेना नकली भी मिलता है तो इसको पाउडर बना लीजे और दो चुटकी दी ये चुटकी है एक चुटकी और एक और चुटकी दो चुटकी सुबा नाच्टे के बाद दो चुटकी शाम कुखलाना शुरू करें ये 100-200 ग्राम खत्म होने तक गौ बेलगता है आपसे संपर्क हमारा टूड गया है एक बाद फिर से आप संपर्क साधने का प्रियास कीजेगा नेक्स कॉलर जुड़ गए है श्राइद एक बाद फिर से सुनील हमारे साथ स्वागत सुनील आपका जी जी बोलिये सवाल कीजिये अमारा श्कीन डिटीज है हाथ और पर में काला काला हो गया हाथ और में और परेजमेंट जी ठीके एज बताईए एज अमारा फिर्टिटीज है ठीके अच्छा दिखिए अलसी ले लीजे चार पांच सु गराम हलका सा भून लीजे और इसमें पांच सो नहीं बलके छे सु गराम अलसी ले लीजे और इसमें सोडा मिलाए ये पचास गराम खाने का सोडा और इसको अलसी को पहले हलका सा भून ले न और फिर इसमें पीस्ते सावें पचास गराम सोडा खाने वाला मिला लीजे और सौ गराम आपको इसमें मिलाना है नमक कलोंजी कलोंजी का नमक आता है जिसे नमक कलोंजी कहते हैं और इसे ये एस्टेक होता है कलोंजी का कलोंजी का एस्टेक तो ये सब आप मिक्स कर लीजें और एक चम्मश सुबा एक चम्मश शाम यानि तीन चार गराम पानी के साथ दो बार लिया करिए एक बार मैं य यह 600-600 ग्राम मेटेरियल खतम होते होते आपकी इसकीन का ठीक होना मुम्किन है। नेक्स्ट कॉलर हैं अमित इंदौर से हमारे साथ स्वागत हैं अमित आपका। हालो। हालो। नमस्कार। हालो। हाकींत आपको नमस्कार करता हूं। हालो। अगर नजला है तो नजले का इलाज करना पड़ेगा। और कोई और अगर आपको हार्मोनल कुछ है तो उसका टेस्स करा लें वो ठीक करना पड़ेगा नजला रहता है तो नजले का इलाज है लिसोडा लिसोडा खरीद ले और रोज आना एक चमच में इस्ती लिसोडा ये सुखे मिलते आएं वो पानी में उबाल के सुबह निहार म को पी लिया करिये और लेकि तीस साल भी अप उम्र अशी हो गई है कि अमरा आधी हो जाती है क्युंकि हमारी हंडोस्तान में जो एज का रेशो है वो साट और प्षट है तो तीस साल में क्या मैं अब साथ साल का हो गया तो मैं भी अपने आपको ही समझता हूं कि मैं तो बेदना हो इसके लिए निसका बताया हूँ